गुजरात के मोरबी में रविवार शाम को हुए पुल हादसे ने पूरे देश को सदमे में ला दिया है। एक साल पुराने पुल के टूट जाने से करीब 400 लोग मुच्छू नदी में गिर गए, जिसमें 140 से ज्यादा लोगों की मौत हो गई। वहीं एसडीआरएफ और एनडीआरएफ की मदद से 177 लोगों को बचा लिया गया। बता दें, मरने वालों में बीजेपी सांसद मोहन कुंदरिया के परिवार के 12 लोग भी शामिल हैं। राजकोट से सांसद मोहन कुंदरिया के परिवार पर रविवार रात दुखों का पहाड़ टूट गया। मोरबी पुल हादसे में बीजेपी सांसद के परिवार के 12 लोगों की मौत हो गई। सांसद ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि पुल टूटने से जहां पर लोग गिरे वहां पर करीब 15 फीट तक पानी था। कुछ लोग तो नदी से तैरकर बाहर निकल गए, लेकिन कई लोगों की डूबने से मौत हो गई। पुल हादसे के वक्त वहां मौजूद एक चश्मदीद ने बताया कि हादसे को शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता। वहां पर बच्चे भी थे। मैंने अपनी पूरी जिंदगी में ऐसा खौफनाक मंजर नहीं देखा था। चारों तरफ सिर्फ चीख पुकार ही सुनाई दे रही थी। वहीं दूसरे चश्मदीद ने बताया कि मैं रात भर सो नहीं पाया। मैंने जब सात आठ महीने की गर्भवती की लाश देखी तो मेरा दिल दहल गया। वहीं रेस्क्यू ऑपरेशन में जुटे एनडीआरएफ के एक अधिकारी ने बताया कि मुच्छू नदी का पानी मटमैला होने की वजह से लोगों को ढूंढने में काफी दिक्कत आ रही है। अधिकारी ने कहा कि उसने अपनी जिंदगी में पहली बार इतनी मौतें देखी हैं। बता दें कि आज सुबह से सेना, एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीमों का रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। मिली जानकारी के मुताबिक नदी में पानी कम करने के लिए चेक डैम को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए InKhabar के साथ।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।